गर में नेगेटिविटी फिला सकती है किचन में रखी ये चीजे आज ही करें इन्हें घर के बाहर नमशकार मैं हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल यदि घर के हर इससे में वास्तु नियुमों का ध्यान रखा जाए तो इससे आपको अपने जीवन में विशेश लाब देखने को मिल सकता है वास्तु शास्त्र में माना गया है कि रसोई में रखी कुछ चीजे आपके घर में नकरात्म कूर्जा का संचार बढ़ा सकती है जिससे व्यक्ति को दुर्भाग्य का सामना करना पड़ सकता है वास्तु शास्त्र में माना गया है कि मुर्जाय हुए या फिर सूखे हुए पेड पोधो को अपने रसोई घर में नहीं रखना चाहिए इससे नकरात्मक्ता भढ़ती है और दुर्भाग्य आकर्शित होता है ऐसे में यदि आपकी रसोई घर में कोई सूखा हुआ पोधा रखा हो तो उसे तुरंथ हटा दें और इसके स्थान पर नया हरा भरा पेड लगाए कई लोगों की आदत होती है कि वह डिबो को खाली होने के बाद भी उसे किचन में रहने देते हैं लेकिन वास्तुशास्त में माना जाता है कि इससे भी नकरात्मकता बढ़ सकती है ऐसे में यदि आपके किचन में खाली बर्तन या डिबे रखे हैं तो उन्हें पुने भर देना चाहिए या फिर उन्हें हटा देना चाहिए महीं वास्तु शास्त में यह भी माना गया है कि यदि आपके रसोई घर में ऐसे चाकू या छुरी रखे हुए हैं जिनकी धार खत्म हो चुकी है तो यह भी शुब नहीं माने जाते ऐसे लिए शुब परिणामों से बचने के लिए चाकू छुरी आदी की दार कम होने पर उन्हें दुबारा धार लगवा लेनी चाहिए फिलाल के लिए इतना ही ऐसी और जानकारी के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन स्प्रीचुल धन्यवाद